Welcome back everyone. आज की वीडियो में मैं बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ बताने वाली हूँ। अगर इसकी प्रैक्टिस आपने कंटिन्यूअसली कर ली तो सच में आपकी लाइफ बदल जाएगी, क्योंकि यही वो एक चीज़ है जो आपके मैनिफेस्टेशन में एक मूवमेंट क्रिएट करता है। क्योंकि law of attraction जो भी इस चैनल को देखता है या जो अभी इस वीडियो को देख रहा है वो डेफिनेटली law of attraction को मानता होगा और उसको फॉलो करता होगा। और जो नए हैं, जो पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं, उनको मैं यही बताना चाहूँगी कि law of attraction वही है जो हम सोचते हैं, फील करते हैं, एक्शन करते हैं, वही चीज़ सेम इक्विवेलेंट, मतलब उसके इक्वल चीज़ें ही attract करते हैं लाइफ में। तो अगर आप अपनी करंट लाइफ से अभी खुश हैं, बहुत अच्छी है, तो बहुत ही अच्छी बात है कि आप बिल्कुल सही अलाइनमेंट में हो, सही वाइब्रेशन में हो, आप सही में सब कुछ अच्छा कर रहे हो, तो अच्छी चीज़ें ही आपके पास आ रही हैं। पर इससे भी अच्छा आप कर सकते हो। और जो लोग अपने एनवायरनमेंट से खुश नहीं हैं या अपने आप को बहुत वर्थ समझते हैं अपनी या अपनी एबिलिटी बहुत समझते हैं, बट उसके इक्विवेलेंट उनका एनवायरनमेंट नहीं है, लोग नहीं हैं वैसे उनकी लाइफ में, तो उनके लिए ये चीज़ है कि अगर आपको ये प्रोसेस पता चल जाती कि हम जो सोचते हैं, करते हैं, फील करते हैं और एक्शन लेते हैं, सेम वैसी चीज़ें आती, तो हम उसको चेंज कर सकते हैं। तो वो हम इस चीज़ के थ्रू अपनी लाइफ को बहुत अच्छी बना सकते हैं। तो ये दोनों लोगों के लिए ही बहुत इम्पोर्टेंट है, जो अच्छी लाइफ जी रहे हैं उनके लिए भी और जो अपनी लाइफ को चेंज करना चाहते हैं उनके लिए भी। तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ही पावरफुल होने वाला है, क्योंकि यही वो चीज़ है जिसको करने से आप एक मोमेंट को पकड़ोगे और फिर वो मोमेंट की फीलिंग आपके अंदर आएगी और फिर वही चीज़ आप attract कर सकते हो। तो वो चीज़ क्या है? वो चीज़ है book of positive aspect, how to write the book of positive aspect. आज के वीडियो में मैं यही बताने वाली हूँ। ये अब्राहिम की एक टेक्निक है, law of attraction की मैनिफेस्टेशन टेक्निक है। देखो, अनजाने में भी हम बहुत सारी चीज़ें सोचते हैं, करते हैं, तो सेम वैसे ही आती, बट अगर हमको जानबूझ के या नोइंगली ये सब कुछ करना हो, attract करना हो, तो क्या करना पड़ेगा? तो उसके लिए ही ये प्रोसेस है कि आप एक कॉपी बनाइए या डायरी बनाइए। और positive aspect मतलब किसी भी चीज़ के जो सकारात्मक पहलू हैं। देखो, कोई भी सिचुएशन हमारी लाइफ में आती है या हम कुछ भी attract करना चाहते हैं तो उसके दो पहलू होते हैं, एक तो सकारात्मक, एक नकारात्मक।
सकारात्मक मतलब positive, नकारात्मक मतलब नेगेटिव। तो जब हम उस चीज़ को attract करना चाहते हैं या वो हमारे जीवन में लाना चाहते हैं जो अभी नहीं है, तो क्या होता है, हमारे बिलीफ सिस्टम, हमारी सोच या जो भी हम एनवायरनमेंट से या जो दूसरे लोग हमको बोलते हैं उसके अकॉर्डिंगली हमारा खुद का एक इम्प्रेशन बनता है उस चीज़ के लिए, क्योंकि वो चीज़ अभी हमारे पास है ही नहीं तो हम उसकी फीलिंग क्रिएट कर नहीं सकते हैं जब तक कि हम उस चीज़ के बारे में positive ना सोचें। अगर आप अपने बिलीफ सिस्टम के अकॉर्डिंगली अभी नहीं है, मतलब ये बात तो श्योर है कि आपके बिलीफ सिस्टम में वो चीज़ इंक्लूड नहीं है, इसलिए आपके पास नहीं है। अब चेंज करना है तो जब चेंज करना है तो सबसे पहले तो आपको उसके बारे में positive सोचना शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि जब हम positive सोचना शुरू करते हैं तो एक फ्रीक्वेंसी हमारी इंक्रीज़ होती है, हमारे वाइब्रेशन इंक्रीज़ होते हैं और वो इक्विवेलेंट हो जाते हैं उस चीज़ के कि वो चीज़ जैसे हमारे पास है तो हम कितना अच्छा फील करेंगे, कितना अच्छा महसूस करेंगे। या कभी हमको डिसीज़न लेना रहता है दो चीज़ों के बीच में कि पहले ये करें या ये करें, तो उसका सबसे अच्छा उपाय है जो मुझे समझ में आता है कि आप एक पेज लीजिए, उसमें दोनों चीज़ लिखिए और दोनों चीज़ के पाँच पाँच या दस दस पॉइंट अच्छे लिखिए और बुरे लिखिए। अगर आपके दिमाग में किसी एक चीज़ के positive पॉइंट ज़्यादा आते हैं और नेगेटिव पॉइंट कम आते हैं तो श्योरली आप positive चीज़ वो काम कर लीजिए, उसमें कोई नुकसान नहीं है। तो बस यही positive एस्पेक्ट की डायरी में करना है। तो सिंपली क्या करना है, आपको प्लेन आपके पसंदीदा डायरी कोई भी ले सकते हो और या सिंपल कॉपी भी ले सकते हो, बहुत ज़्यादा इस पे ध्यान नहीं देना है कि नहीं ऐसा ही हो। बट अगर आपका ध्यान जाता है उस चीज़ पे तो आप, मैं यही सजेस्ट करूँगी कि आप बेस्ट से बेस्ट चीज़ लीजिए। जब भी आप डायरी लेना लेने जाएँ तो आप देखिए कि कौन सी डायरी आपको बहुत attract करती है और कौन सी चीज़ है जिसको, कौन सी डायरी के किस तरह क्वालिटी के पेपर हैं या कैसा उसका कवर है। अगर आपको वो attract कर रही है तो हर बार जैसे आप किसी भी बुक को मान लो उठाते हो, छूने की एक फीलिंग रहती, देखने की फीलिंग रहती, जब भी हम उसको देखते हैं तो एक्साइटेड हो जाते हैं। अगर इस तरह की कोई डायरी आपको मिल जाती है तो वो बेस्ट रहेगी, क्योंकि जैसे ही हम उसको देखते हैं तो हमारा मन एकदम खुश हो जाता है। तो सबसे पहले तो हमने अपनी चॉइस की डायरी ले ली, ये पहला काम करना है जब हमको positive एस्पेक्ट की बुक लिखना शुरू करना है। तो सबसे पहला तो आपकी मनपसंद होना चाहिए, और अगर आपको बहुत इन्फ्लुएंस नहीं कर रहा है तो सिंपल डायरी में भी आप लिख सकते हो, क्योंकि हर किसी का सोचने का पर्सपेक्टिव अलग रहता है। तो आप अपने पर्सपेक्टिव के अकॉर्डिंगली कोई भी अच्छी सी डायरी चुनिए।
और फिर उसके बाद जो दूसरा स्टेप है वो है पेन। तो पेन में मैं यही बोलूँगी कि आप, abraham hicks भी यही बोलते हैं कि आप मैजिकल पेन लीजिए। मैजिकल पेन मतलब कोई अलग से मैजिकल पेन नहीं आता है, आप अपने मनपसंद का पेन लीजिए और उसको आप मैजिकल पेन समझिए। क्योंकि abraham hicks की जब वर्कशॉप होती थी, क्रूज़ में वो वर्कशॉप करती थी, तो वो सबको पेन गिफ्ट करती थी और वो मैजिकल पेन आ, होता था उनके लिए जो उनकी वर्कशॉप अटेंड करते थे, क्योंकि उससे उनका बिलीफ सिस्टम बहुत पावर बनता था कि हम इस पेन से जो लिखेंगे वो सच होगा ही। तो हम अगर उनकी वर्कशॉप अटेंड नहीं कर सकते तो हम खुद ही पेन ले सकते हैं और उस पेन को आप नाम दीजिए मैजिकल पेन। आप उसको सोच सकते हो ऐसा कि जब भी मैं ये पेन लेता हूँ, इससे जो भी लिखता हूँ वो सच होता ही है। और अगर आपने ऐसा कुछ बना रखा है कि पहले आपकी हिस्ट्री है कि इस पेन से जब भी मैं लिखता हूँ तो काम बहुत अच्छा होता है, तो आप उसी पेन को मैजिक पेन का नाम दीजिए और वो रखिए। ज़्यादा है तो शुरुआत में कुछ दिन आप एक पतली सी जो फाइल की स्टिक आती है ना, पेपर स्टिक, उसमें लिख लीजिए मैजिकल पेन और उस पर उसको चारों तरफ ऐसे लगा दीजिए, इस तरीके से ऐसे लगा सकते हो, उस पर लिख दीजिए मैजिकल पेन और उससे लिखना शुरू कीजिए। अब आप बोलोगे मैजिकल पेन की क्या ज़रूरत है, सिंपल पेन की क्या आ, क्यों नहीं लिख सकते? तो my dear friend, इसके पीछे बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है, वो है आपका बिलीव। देखिए, बहुत सारे उपाय लोग करने बोलते हैं, बहुत सारी चीज़ें कई लोग बोलते हैं कि आप ऐसा कर लो ऐसा हो जाएगा। तो क्या होता है, उस चीज़ से कुछ नहीं होता, उस चीज़ पे हमारा जो विश्वास होता है ना, उसकी वजह से काम होता है। वो विश्वास कौन करता है? Subconscious mind. और एक बार आपका सबकॉन्शियस माइंड कन्विंस हो गया तो फिर उस चीज़ को रियलिटी में बदलने में कोई नहीं रोक सकता। तो ये जो छोटे छोटे एक्शन है, अगर आपको सिली लगते हैं या कई लोग बोलते हैं ना ये फालतू की इम्प्रैक्टिकल चीज़ें हैं, इन चीज़ों से कुछ नहीं होता, बट my dear friend, आप एक बार करके तो देखिए। आप हमेशा नेगेटिव बोलते रहोगे, कुछ भी ना करने से कुछ करना तो सही है। तो आप इस तरह से अगर आपको लगता है कि ये सिली चीज़ें हैं, पर फिर भी मैं आपको यही बोलूँगी आप एक बार करके देखिए, क्योंकि वो सिली चीज़ क्या है, वो एक्शन है और एक्शन का रिएक्शन होता ही है। और टोनी रॉबिन भी बोलते हैं एक्शन क्रिएट्स इमोशन। ये सब एक साथ रिलेटेड हैं ये सारी चीज़ें, तभी वो एक्शन करने बोलते हैं। जब आप एक्शन लोगे तो उससे इमोशन क्रिएट होगा ही होगा। तो मान लो मैंने ये पेन लिया, इसमें मैंने लिख रखा है ऑलरेडी, ये मैजिकल पेन है, तो जितनी बार आप इसको देखोगे, जितनी बार इसको लोगे, उतनी बार आपके दिमाग में ये बात आएगी कि ये मैजिक क्रिएट कर सकता है। और मैजिक क्रिएट तो आप कर ही सकती हो, क्योंकि हमारा सबकॉन्शियस माइंड गॉड ही है, हमारा इमेजिनेशन पावर गॉड ही है। तो गॉड के लिए क्या इम्पॉसिबल है? बस हमको उसके बारे में सोचना चाहिए, उसके positive गुण के बारे में सोचना चाहिए और वो कैसे काम करता है वो जानना चाहिए और विश्वास रखना चाहिए। तो जैसे ही आप ये भले सिली सी थिंग है आपको लग रही होगी, बट इसके रिज़ल्ट बहुत अच्छे हैं। तो आपका एक तो पहला वही हो गया कि मैजिकल पेन है, तो उससे आप जो भी लिखोगे वो मैजिक क्रिएट करेगा, वो आपकी लाइफ में आना ही आना है। और दूसरा जो है, जब हम इस मैजिक पेन से लिखते हैं तो जब भी हम जो भी लिख रहे हैं वो क्या करता है, दो काम करता है। सबसे पहला तो वो मूवमेंट को इंक्रीज़ करता है और आपका पहला तो मूवमेंट इंक्रीज़ हो गया है ना, और उसके बाद में आपका फोकस स्ट्रॉन्ग होता है। positive एस्पेक्ट में आपने डायरी ले ली, आपके खुद के एफर्मेशंस हैं, आपने गोल ऑलरेडी बना रखे हैं। अगर नहीं आ रहे हैं बनाना तो मैं इसके लिए अलग से सेपरेट वीडियो बनाऊंगी, कोशिश करूंगी। तो अभी तो आप जो चाहो वो लिख सकते हो, इसके लिए कोई स्पेशल चीज़ नहीं है। और आप जब लिखना शुरू करोगे तो अगर आप जब लिखते हो तो क्या होता है, आपका बिलीफ सिस्टम बन गया, तो इससे मूवमेंट आपका इंक्रीज़ होता है, बढ़ता है। देखो, हम किसी भी चीज़ के बारे में अगर कई बार सोचना शुरू कर देते हैं तो वो मूवमेंट धीरे धीरे आने लगती, फीलिंग आने लगती है, तो वो जो उस टाइम की फ्रीक्वेंसी है वो एकदम से हाई हो जाती है, ऐसा लगता है जैसे ये हो ही गया है। और my dear friend, जब आप कुछ भी चीज़ लिखते हो ना तो आपका फोकस केवल उसी पे रहता है। ये सबसे अच्छी बात है। हम कुछ चीज़ को सोचते हैं, पढ़ते हैं तो कई बार हमारा ध्यान इधर उधर हो जाता है, पर जब हम लिखते हैं तो हमारा ध्यान कहीं इधर उधर नहीं होता, हमारा फोकस केवल लिखने पे रहता है। तो जहाँ आप फोकस डालोगे वहाँ अटेंशन जाएगी, वहाँ एनर्जी जाएगी और वहीं पे फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी और वहीं पे वही चीज़ मल्टीप्लाई होगी और वो आपके पास आएगी ही आएगी। तो ये दो चीज़ करता है। सबसे पहला तो जब हम लिखना शुरू करते हैं positive एस्पेक्ट, तो क्या करता है, ये मूवमेंट को इंक्रीज़ करता है और आपके फोकस को स्ट्रॉन्ग करता है। दूसरी बात, <clears throat> जब हम इसको बोल के लिखते हैं तो ये और भी अच्छा होता है। तो हमेशा बोलना चाहिए। अब बोलने से क्या होता है, बोलने से सबसे पहले तो मूवमेंट, क्योंकि जब हम एक्शन भी ले रहे हैं तो उसका रिएक्शन भी होगा, मतलब एक्शन से इमोशन भी आते हैं। तो कोशिश करिए बोलने की। कई बार हम नहीं बोल पाते हैं, बहुत सारे लोग, ज़्यादातर हम फैमिली के बीच में रहते हैं तो कई बार पॉसिबल नहीं होता है। बट अगर आप छत पे लिख रहे हो, बालकनी पे लिख रहे हो या कहीं अपने सेपरेट जगह पे लिख रहे हो तो आप कोशिश करिए बोलिए। पहले दिन अटपटा लगेगा, दूसरे दिन भी बड़ा अजीब सा लगता है अपनी खुद की आवाज़ में, बट एक समय के बाद आपको खुद की आवाज़ इतनी सूदिंग लगने लगेगी, इतनी अच्छी लगने लगेगी कि आप उसको बार बार सुनना चाहोगे और अपनी आवाज़ ही अपने को बार बार सुनाई देती है, रिजोनेट करती है, मतलब वो अपनी लगती है। इसीलिए बोलते हैं ना एफर्मेशन खुद अपनी आवाज़ में हो तो बेस्ट है, क्योंकि जब आप उसको सुनते हो ना तो आपको लगता है हाँ मैं ही हूँ, मैं ही उसी स्टेज में हूँ। और एक और होता है इसमें पैरेलल रियलिटी, पैरेलल वर्ल्ड। जैसे ये वर्ल्ड है वैसे ही एक और वर्ल्ड है, वो रियलिटी का वर्ल्ड वो भी है, उसमें आपके सारे सपने, सारे डिज़ायर सब कुछ कंप्लीट ऑलरेडी हो चुकी है। तो आप कई बार उसको भी फील कर सकते हो कि सब कुछ ऑलरेडी डन है, मैं ये काम कर रहा हूँ, मैं ये छू रहा हूँ। वो विजुअलाइजेशन की प्रोसेस है, उतना आपको अभी नहीं जाना है, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो जब आप बोलते हो तो ये क्या क्रिएट करता है, ये भी दो चीज़ क्रिएट करता है। पहला तो स्टेबिलिटी क्रिएट करता है और दूसरा मोमेंटम बनाता है। मतलब उस फीलिंग को, उस मोमेंट को इतना बढ़ा देता है, इतनी हाई फ्रीक्वेंसी उसकी हो जाती है कि आप फिर उसके इक्विवेलेंट चीज़ जो भी आप लिख रहे हो वो आने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाती है। वैसे ऑलरेडी सब कुछ तो आ चुका है आपकी इनर बीइंग में, क्योंकि अगर आपने थॉट उसकी क्रिएट की, कुछ सोचा कि हाँ मेरे मंथ की सैलरी इतनी होनी चाहिए, मेरा जॉब ऐसा होना चाहिए, या मेरे रिलेशनशिप ऐसे होने चाहिए, या मेरी लाइफ में ये ऐसा पर्सन होना चाहिए, तो ऑलरेडी वो डन हो चुका है, एग्जिस्टेंस में है, बस उसको अपनी लाइफ में लाना है। कैसे लाना है? ऐसे लाना है जैसे वो सब कुछ हो गया है और आप उसमें वैसी ही रियलिटी में जी रहे हो। तो सबसे पहला तो काम यही करना है कि अगर आपको इस तरह से मैनिफेस्टेशन करना है तो सबसे पहले अच्छी सुंदर सी आप कोई भी डायरी लीजिए, आप एक मैजिकल पेन ऐसा डिसाइड कीजिए। क्यों कर रहा है ये मैंने बताया है, क्योंकि ये आपका बिलीफ सिस्टम क्रिएट होता है और जब आप लिखते हो तो क्या होता है, मूवमेंट इंक्रीज़ होता है और आपकी फोकस बढ़ता है, और जब आप बोलते हो तो स्टेबिलिटी आती है और दूसरी बात मोमेंटम क्रिएट होता है। तो ऑलरेडी आपको अलग से कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जब आप लिखते हो तो ऑलरेडी एफर्मेशंस भी हो जाती हैं, विजुअलाइजेशन भी हो जाता है और इस तरह से आप उस चीज़ को पूरी तरह से फील कर पाते हो। और एक बार फील करके let go, केवल खुशी के मोमेंट में ही जीना है। हर काम जो भी आपके लिए बताया है फिज़िकली अभी आप करो, उसको मन लगा के करो, ये चीज़ें अपने आप ही आएंगी, लोग अपने आप आएंगे, एनवायरनमेंट अपने आप बनेगा। तो my dear friend, आज से positive एस्पेक्ट की बुक लिखना शुरू कीजिए। अब positive एस्पेक्ट में लिखना क्या है? लिखना सबसे बहुत वीडियो बड़ा हो रहा है फिर भी मैं बहुत शॉर्ट में बता रही हूँ। positive एस्पेक्ट मतलब उसके सकारात्मक पहलू लिखना है। मान लो आप कुछ चीज़ attract करना चाहते हो, मान लो आप दुबई ट्रिप ही attract करना चाहते हो, जो अभी एक दो तीन चार दिन पहले मैंने उसकी स्टोरी शेयर की, तो और कुछ और भी लेना चाहते हो और आपको लग रहा है, मान लो कुछ आप ख़रीदना चाहते हो, मान लो अपने पसंदीदा कार लेना चाहते हो या पसंदीदा घर लेना चाहते हो, तो उसके positive मतलब उसके सकारात्मक पहलू लिखना शुरू कीजिए। आप एक से लेके पाँच पेज तक भी लिख सकते हो। abraham hicks ने भी बोला अगर आप पाँच पेज लिखते हो तो बेस्ट है। अब उतना लिखोगे कैसे? जब इतना सोचोगे उसके बारे में तभी तो लिखोगे, और जब इतना सोचोगे तो ऑलरेडी मूवमेंट क्रिएट हो जाएगा। positive मतलब सब चीज़ अच्छी लिखना कि देखो अगर मान लो मैंने ये कार खरीद ली तो कितना कंफर्ट फील होगा मुझे, अगर मैंने ये कार ख़रीद ली या ये कार ऑलरेडी मेरे पास है और देखो मेरी फैमिली कितना एंजॉय कर रही है, ये देखो ये कार मेरे पास है तो आने जाने में मुझे परेशानी नहीं हो रही है। इस तरह से आप एक एक करके जो जैसा चाहते हो वो चीज़ होने पे आप एक एक छोटे छोटे इंसिडेंट्स लिखिए, या ये करने से हमारी लाइफस्टाइल बढ़ जाएगी, इस ये करने से आपको जो जो फ़ायदे हो रहे हैं आप लिखना शुरू कीजिए, लिखते जाइए लिखते जाइए, आराम से चार पांच पेज हो जाते हैं, आपको विश्वास ही नहीं होगा। तो बस इस तरह से आप positive एस्पेक्ट की बुक बनाइए। My dear friend, आपका मैनिफेस्टेशन तो होने से कोई रोक ही नहीं सकता क्योंकि वो ऑलरेडी डन है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।